Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं आज तक डोपिंग में कौन कौन से खिलाड़ी डोपिंग में पॉजिटिव पाए गए हैं, जिसके चलते उनके मिले हुए पुरस्कार को भी, मेडल को भी वापस ले लिया गया है और किसी अन्य को दे दिया गया है। तो दोस्तों, इसके बारे में एक एक करके डिटेल में बताने वाली हूँ। एंड दोस्तों, डोपिंग से रिलेटेड सभी टॉपिक्स को मैं क्लियर कर चुकी हूँ इसके पिछले वाले वीडियो में। उन सब वीडियो को आप चैनल के खेल चिकित्सा वाले प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। तो चलिए चलते हैं आज के टॉपिक कि कौन कौन से खिलाड़ी डोपिंग में अभी तक में पॉजिटिव पाए गए हैं। दोस्तों, वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके लिए, चाहे आप किसी भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, TGT, PGT, LT, KVS, NVS. तो दोस्तों, सबसे पहले मैं बताना चाहूँगी कि इसके पहले मैं डोपिंग से रिलेटेड बहुत सारे महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को कंप्लीट कर चुकी हूँ, तो उस वीडियो को आप जा करके देख सकते हैं। बट इसमें मैं बताना चाहूँगी कि डोपिंग का पहला केस आया था 1960 रोम ओलंपिक में, जिसमें डेनमार्क का एक रोड साइकिलिस्ट था जिसका नाम था न्यूड एनमार्क जेनसन। ये स्वर्ण पदक प्राप्त करने के बाद ही मृत पाया गया और यह रोनिकल और एम्फेटामाइन नामक उत्तेजक यानी प्रतिबंधित पदार्थ अधिक ले रखा था, जो सहनशीलता को बढ़ाती है। एंड दोस्तों, डोपिंग का टेस्ट सब पहली बार कब किया गया, यानी प्रथम बार डोपिंग टेस्ट कब किया गया, तो उन्नीस सौ अड़सठ के मैक्सिको सिटी ओलंपिक में, और इसमें स्वीडन के पेंटाथलीट गुनर लिलिंजेवाल पॉजिटिव पाए गए थे। अब बात करते हैं दोस्तों एक एक करके कि किस उत्तेजक को लेने से या किस डोपिंग पदार्थ को लेने से कौन-कौन से खिलाड़ी डोपिंग पॉजिटिव पाए गए हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे नेड्रोलोन की, जो एनाबॉलिक स्टेरॉइड्स के अंतर्गत आता है। नेड्रोलोन के सेवन से दोस्तों फ्लोरेंस ग्रिफिथ जॉयनर, जो यूएसए की धाविका थी, 1988 सियोल ओलंपिक में 100 मीटर दौड़ को 10.54 सेकेंड एंड 200 मीटर दौड़ को 21.34 सेकेंड सेकेंड में पूरा किया। दोस्तों नेक्स्ट है नेड्रोलोन के सेवन से दूसरा खिलाड़ी कौन था, डिएगो मैराडोना। बहुत ही चर्चित नाम है, इसलिए आप इसको ध्यान में रखिएगा। डिएगो मैराडोना अर्जेंटीना के चर्चित फुटबॉलर थे, ये डोपिंग में पॉजिटिव पाए गए थे। एंड नेक्स्ट है मरियन जोन्स, जो यूएसए की धाविका थी, 2000 सिडनी ओलंपिक में ये पॉजिटिव पाई गई थी। नेक्स्ट है दोस्तों दूसरा है स्टेनोजोल के सेवन से कौन कौन पॉजिटिव पाया गया था, तो ये भी स्टेनोजोल भी नेड्रोलोन की तरह एनाबॉलिक स्टेरॉइड्स के अंतर्गत आता है और इसके अंतर्गत बेन जॉनसन जो है 1988 सियोल ओलंपिक में 100 मीटर फर्राटा दौड़ में दौड़ को 9.76 सेकेंड में पूरा किया था और ये डोपिंग पॉजिटिव पाए गए थे। धरती पर प्रथम पुरुष होने का कीर्तिमान इन्होंने बनाया था। पहली बार किसी ने 100 मीटर दौड़ को 9.76 सेकेंड में पूरा किया था बेन जॉनसन ने। नेक्स्ट है, तीसरा है टेस्टोस्टेरोन की सेवन से। दोस्तों टेस्टोस्टेरोन भी एनाबॉलिक स्टेरॉयड के अंतर्गत आता है। इसके सेवन से टिम मोंटगोमरी जो यूएसए की 100 मीटर धावक थे, जो टेस्टोस्टेरोन और ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन्स IGF-1 के सेवन से पॉजिटिव पाए गए थे। एंड दोस्तों टेस्टोस्टेरोन के सेवन से कौन थे? उसेन बोल्ट, जिसका नाम बहुत ही चर्चित है, आप सभी लोग जानते होंगे। ये 2009 ब्राजील में 100 मीटर दौड़ 9.58 सेकेंड में एंड 200 मीटर दौड़ दौड़ 19.19 सेकेंड में पूरा किया था। दोस्तों उसेन बोल्ट और ये पॉजिटिव पाए गए थे। दोस्तों उसेन बोल्ट जो है इनको ये जमैका के खिलाड़ी हैं, जैसा कि आप सब जानते हैं। इन्होंने इनको ट्रिपल ट्रिपल बोला जाता है क्योंकि इन्होंने तीन ओलंपिक में तीन तीन गोल्ड यानी कुल नौ गोल्ड जीता है लगातार 2008, 2012, 2016 के ओलंपिक में। 2008 बीजिंग ओलंपिक, 2012 लंदन Olympic, 2016 Rio Olympic में इन्होंने तीनों ओलंपिक में तीन तीन गोल्ड मेडल जीता, कुल मिलाकर के नौ गोल्ड मेडल जीता पूरा मिला के। और ये 100 मीटर, 200 मीटर, चार गुणे 100 मीटर रिले रेस में तीनों में तीन तीन स्वर्ण पदक तीन ओलंपिक में लगातार जीतने वाले ये पहले खिलाड़ी बने। नेक्स्ट है दोस्तों ईपीओ इरिथ्रोपोइटिन के सेवन से कौन कौन खिलाड़ी पॉजिटिव पाए गए थे? दोस्तों इरिथ्रोपोइटिन जो ईपीओ होता है इसमें आरबीसी की, इसको लेने से आरबीसी की संख्या बढ़ जाती है, जिससे हमारे शरीर में O2 को ग्रहण करने की संख्या बढ़ जाती है और हमारे में सहनशीलता बढ़ जाती है। इसलिए सहनशीलता वाले खेलों में इसका ज्यादा प्रयोग होता है। तो कौन कौन से खिलाड़ी इसको लेने से पॉजिटिव पाए गए थे? तो लेंस एडवर्ड आर्मस्ट्रांग, इनका नाम है लेंस एडवर्ड आर्मस्ट्रांग, यूएसए के साइकिलिस्ट थे। लगातार सात बार 1999 से 2005 तक फ्रांस में आयोजित टूर डी फ्रांस नामक विश्वविख्यात लंबी दूरी की साइकिल दौड़ में दौड़ के चैंपियन रहे हैं। इन्होंने जनवरी 2014 को के प्रतियोगिता के दौरान ईपीओ यानी इरिथ्रोपोइटिन लेना, लेने का अपने आप कबूल किया था, जिससे यूएसएडीए ने आजीवन इस पर प्रतिबंध, प्रतिबंध लगा दिया था। और कौन है इरिथ्रोपोइटिन के सेवन से पॉजिटिव? तो नाजिया ओस्टापचुक। कौन है? नाजिया ओस्टापचुक, जो बेलारूस की एथलीट थे। साठ फुट में इन्होंने स्वर्ण पदक प्राप्त किया था और इनका पदक वापस ले लिया गया पदक समारोह के पूर्व ही। और बाद में दूसरे नंबर पर रही बेलारूस बेलारी एडम्स, जो न्यूजीलैंड की धाविका थी, उनको दे दिया गया। नेक्स्ट है दोस्तों, नारकोटिक्स के सेवन से कौन-कौन खिलाड़ी पाए गए? नारकोटिक्स जो पापी नामक पौधे से निकले हुए ओपियम यानी अफीम से तैयार किया जाता है, ये नारकोटिक्स दर्दनाशक होता है। इसको लेने से हमारा दर्द या पेन किलर के रूप में काम करता है और इसको लेने से खिलाड़ी यह भूल जाता है कि हमको कितना भार उठाना है और आवश्यकता से अधिक उठा देने पर हमारी नसें जो है वो फट जाती हैं, इसलिए इसको कैरियर, इस प्रकार के चोट को कैरियर एडिंग इंजरी भी बोला जाता है। तो इसको लेने से आ, कौन खिलाड़ी पॉजिटिव पाया गया था? तो उन्नीस में बाल्टीमोर कोल्ट्स की मृत्यु हुआ था नारकोटिक्स के लेने से। ये तो था दोस्तों विशेष पदार्थ लेने से पॉजिटिव पाए गए खिलाड़ी। अन्य दोस्तों अन्य खिलाड़ी जो डोपिंग में पॉजिटिव पाए गए हैं, जैसे कि दोस्तों पेरी ओब्रायन, जो गोला फेंक की एक तकनीक का आविष्कार किए थे। पेरी ओब्रायन जो गोला फेंक में 2012 लंदन ओलंपिक में इन्होंने डोपिंग में पॉजिटिव पाने के कारण भाग इसको नहीं लिया दिया गया था, ये भाग नहीं ले पाए थे 2012 में। एंड दोस्तों सुनीता रानी जो भारतीय महिला खिलाड़ी हैं, चौदहवें एशियाड 2002 बुसान में 1500 मीटर का स्वर्ण पदक प्रतिबंधित दवा लेने के कारण वापस ले लिया गया था। एंड दोस्तों अन्य है माइक टायसन बॉक्सिंग में, बेन जॉनसन एथलेटिक्स में, जैसा कि हम बता चुके हैं, सीमा अंतिल एथलेटिक्स में, कार्ल लुइस एथलेटिक्स में, ये सब एंड हितेश सचदेव, ये सब डोपिंग में पॉजिटिव पाए गए खिलाड़ी हैं। तो दोस्तों ये था डोपिंग में आज तक पॉजिटिव पाए जाने वाले खिलाड़ियों के लिस्ट। दोस्तों इसके अलावा भी और कई खिलाड़ी छूटे होंगे, लेकिन दोस्तों आपके एग्जाम से पूछे जाने के हिसाब से इतना काफ़ी है, इतना भी आप याद कर लेंगे तो आपके लिए बहुत ज़्यादा होगा। तो दोस्तों आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। एंड दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और कौन से टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए उसको भी कमेंट में बताइए, मैं उसे पूरा करने की पूरी कोशिश करूंगी। एंड दोस्तों नेक्स्ट वीडियो होगा एर्गोजेनिक एड्स के बारे में, जिसे पेशी प्रभाव साधन बोलते हैं। दोस्तों जैसे कि हम डोपिंग को गलत तरीके से इस्तेमाल करके अपने क्षमता को बढ़ा करके कुछ पल के लिए खेल प्रदर्शन को बढ़ा लेते हैं, लेकिन जो एर्गोजेनिक एड्स होता है वो विभिन्न प्रकार की ऐसी विधियां जिससे खिलाड़ी की प्रदर्शन क्षमता में सुधार लाया जाता है, उसके बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास जाता रहेगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।